इस प्रोगाम में तोड़ा स्वागत है यह डाउटर साथ स्वाजाल दे सेशन विछ साथ पहला स्वाल है पार्टी फोई दे साथ का मुखी जनरल वीके सिंग ने जम्मू किश्मी सरकारदा तक्ता पल्टन लेग खुफिया फंडानी दुरवर्टों किती है इस बार तोड़ वीके सेंग जदों जैनल बने हैं उदों तो लेके जदों ताफक उन्हें एंड जैनल विकरम सेंग जी इस्तिवारी सी वो इसनों रुकन दे लही और फिर इवन दिली दे विछ वी को करन दा यह तनवी जी अपने वीकली कॉलम दे विछ खारस्तान कॉलिंग इंगलिश औ नहीं ते इदे जैनल पीरिड दे दोरान आठ तो दस लिखतां जरूर लिखिया ने और पहले दिन तो मैंनो यह लगदा सी के भी एजड़ाए हंदू तवी हैं दे जैन्टे जी इन्हें जदों सौवी चुकी लालता गाई दे गुटते बने होया सी और जड़ा बिलकुल बीजेपी ते नार इदार है और जदों इदी एक्स्टेंशन दी गाल लाई इन्हें सुप्रीम कोड दी ओर्डर्स दी भी तोहीन किती कही कुछ किती और बीजेपी हमेशां पार्लमेट ज खुलो के इन्हों डिफेंड कर दे सी जी हून जड़े फैक्ट बार आ रहे ने औ कोई समा पांदेने इता आंदेयां जाके अन्हा हजारे दी रैली च बैग है उदे नार गाल गए होने निरंदर मोदी जनू प्रदानमंत्री अलानेया होया है बीजेपी ने उदा रिवाडी दे विच एक इकट सी उदेच भी नार उदे बैठा सी इन्हें सिद्धे तोहर चारतारा वाड़ा बंदा सी इन्हों उन्हाने अग्गे ले आनदा है और इन्हाने एक वर्यू हलांके उदो इन्डियन गौर्वर्मेंट ने उन्हों हाशाश कार दता है कि जी नहीं है होया नहीं है पर एक कू करके भी पावर लेना चाहूंदे सी फाजी कू करके हून ज आरेक्टर जैनल मिलिटरी आपरेशन लेटर जैनल वनोद पार्टिया ने एक गुप्त रिपोर्ट जड़ी है उजारी कीती है जोड़ी बहुत लीक कारदन देने जड़े वी वेस्टर इंट्रेस्ट हुन देने जी और दो चुनने किया है भी जदों ए वीके सिंग फॉज जी मुखी सी तो इन्हें जड़ी टेक्निकल सर्विस डिविशन है फॉज दी जी उस देनो वर्त के काफी गुप्त फंडा राईं जमू किश्मीर दी अमर अब्दॉल्ला गौर्मेंट नो चल्दा करण दे लई साजश कीती सी जी उन्हालां के इन्वेस्टिगेशन उते फाज रान कर दी है जी हुन इंडिया जी फाज की कर दी है इस तो पहला असी जिकर कर चुके हैं कि जे रजीव गांदी कुदीप ने यर्दे कैन मताबक सियाचन ग्लेशियर तो फाज हटाना चांद है सी जी जड़ा हुदा बेन जीर नार्ड सम्झाता हुए है ते फ पर जे लुकां दे मैंडेट नार्ड कोई सरकार बढ़ी है ते फाज दा जर्नेल उन्हों जिड़ा हुँ धिकना चोंदे तो यह तो बहुत सीरियस गाले और चंगी गाले सार सिम्झी सिंग माना काली दाल प्रेजडेंट उना दी आजी स्टेटमेंट लगी है और उदे च जर्नल वीके सिंग वर गे मतस्वी सोच वाले दागी नू जर्नेल बनोना कांग्रस दी केंदरी हकूमत दी बजर गुस्ताखी कि उन्हा ने किया है कि यह सारे दे उत्ते कारवाई हुए फाजी ने इमादे मताबक कि एक फाजी जर्नल जड़ा है वो इना पावर्फुल ब सिर्फ हो मिनिस्ट्री खुफिया जैंसिया जाए डिमिस्ट्रेशन दे विची नहीं बनी इवन फाज दे विच वी जैनल लेवल तक वी जड़ाए ना हिंदू तो वियां दी को स्पैट जी ररसाब सब सब आगला स्वाला है पंजाब सिरकारवलों एक हफ्ते च बदी सो 251 जमीन अक्वाइर करन दे फैसले ना किसाना विच पारी बैचन देखो इंडियन पार्लिमेंट ने एक एक्ट पास कीता है पिशले दिन आच जी जिदे थले जड़ी गौर्मेंट है उँ जबरदस्ती जमीन अक्वाइर निंकर सकदी एक सो भी साल पराणा ग्रिजन दे एक्ट है लेंड एक्वाइशिशन एक्ट जी उदे थले स्कूर्टी रीजन्स करके किसे एमर्जेंसी करके गौर्मेंट किसे भी जमीन नों जनी मर्दी उप जाओ है उन्हानों कर सकते एक सो भी साल पराणा लाओ से होन इंडियन पार्लिमेंट ने चंगा कम कीता है उन्ह ने तेन चार चीजान हमें एक्ट दे विच रखी हैं के जिननी मार्किट प्राइस है जमीन दीजे गौर्मेंट ने अक्वायर करनी है जी उस तो चार गुणा ज्यादा मौाफ़ा किसान नो दिपता जाएगा जिदी जमीन लेनी है जी और जित जो भी प्रोजेक्ट लगन है उत्ते उदेच जड़ा असीफी सदी जे जमीन से दस कसाना दी जमीन लेनी है ते दस चों छे खलाफ ने कभी ऐसी जमीन नहीं देनी जी ते फिर उजमीन नहीं ले जाएगी असीफी सदी दी परवानगी जरूरी है एटी परसेंट जी इदा मतलब या जे पांच कसाना करनी है तो चार राजी होने चाहिए देने फिर ही एक्वायर कर सक देने तीसरा के जे तो किसान नहीं आफर करनी है के जैसे तो आनू चार गुना ज्यादा कीमते लेनी है एक किसान लो चॉइस दिती जाएगी के भी जे तो इस प्रोजेक्ट दे विच पागीदार बढ़न होए ने उन्हाने एक जारी किता है अदेश जड़ा के कोई असेंब्लीज पास नहीं होंदा है इन्हों अदीस सूचना कहने ने नोटिफिकेशन जी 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 उदे थल्ले उन्हाने तिन हजार दो सो पंताड़ी एकड़ जमीन जेड़ी है पंजाब दी किसाना दी वो हुआ और इस दिन हाड़ी उन्हाने पाइश सो एकड़ एकड़ जमीन जेड़ी हो मुलापुर्दी एक्वाइर करनदा कीता है कसाना ने सुखपाल खेरा दी प्रेजिडेंसी थले एक प्रेस कांफरेंस कीती है और उन्हाने किया है भी इस अड़नल तका हो रहा है और खेर कोड़ माई कसाना दा दोस्ते जी ड़कर साथ तोड़ा बहुत बहुत तानवा तो साड़े दर्शकान दसो आजवजाद देखो आजी दे विचार ले इसी लें दे पंजाब दे जड़े बहुत चंगे सूफी शायर सुल्तान बाहु जी उन्हा दे कराम नू चुने साड़ कि एक दिन जरूर असी उस रिच सूफी हैरिटेज शाह हुसैन सुल्तान बाहु इन्हा सारे नों चोंकि से नों थाँ देए जी जी तो क्योंके इन्हा दा सूफियां दा भी रब देनार रिश्टा उस दी मूल गंड प्यार है जी और ये बिना किसे नफरत तों बिना किसे मजबी जाना जात पाती डिविजन तों सिर्फ ते सिर्फ प्यार दी गाल कर देने लादेनार रब देनार पेशक दारूना दा इसलाम है लेकन एक लिबरेटिड किसम दे इना दे फेट वाड़े जड़े नियों सिदानत ने जी और ये कहने ने सुल्तान बाहु अलफ आग महबत वारा दम दम नार सडेंदा हू जित्थ हू करे रुशनाई उत्थों छोड अंदेरा वेंदा हू दोही जहानी गुलाम इस बाहू जोडा हू ना सही करेंदा हू जी कि मेरे तां अंदर वी रब ये हर इनसान दे अंदर वी रब है क्यों कि अल्ला अलफ तो लिक क्या जानता है तो उना ने अपने इसलामिक वर अजड़ी वरनेकुलर ए अरभी दी उदे ते अलफ ते उतेस रचनानों कीते क्यों अल्ला अंदर वी है ते बाहर वी है ते वत बाहू किते लबेंदा हू जी बाहर किते लबदा फिर दे जी जी जोसी गुरूत एक बहादर साब दी ये बाणी पढ़ दे हैं काहे रे बन खोजन जाई सर्ब नवासी सदा अलेपा तो ही संग समाई जी तुबार किते लबदा फिर दे यू जड़ा है रहा होते तेरे कोड है तेरे नाड बैठ है जी सो ए इस थौट नो सुल्तान बाहू अलफ अंदर हू ते बाहर बाहू किते लबेंदा हू अपने आपनों कह रहे हैं सुल्तान बाहू किते लबदा फिर दे के एजड़ा हूदा दाग है उस रबदी हूद है उस निशान है उता मुहबत वाले उता प्यार दा बज्या हूए है जी तुँ उस ते प्यार चाहें ते ओ तेरे कोड बैठ है ते दमदम नाड सिडेंदा हूँ वहर दम तेरे नाड है जी और जिते ओर रब है उते रुशनाई है उते चानने उते हनेरे दा कोई काम नहीं उत्हों छोड अंदेरा वेंदा हूँ ते उस तो अगले शेर चुनाने किया अल्फ अल्मस्त बिर्बे कम सुनें दिल मेरे जि हूँ खुब वतन दी गालब हूई एक पल सौन दिन्दी हूँ कैर पवे तैनू राजन दुनिया जो तुम हक दा रा मरेंदी हूँ आशका मूल कबूली न बाहू करकर जारियां रुन्दी हूँ कि अल्ला उस वेराग दनाए उस तो वुछोड़ा सारी जिन्द नू कलूबल कर दा है सारी जिन्द विछोड़े दे विच वुछ वुछ पी treadmill मैसूस कर द सकर दीया कि बाबा फरीद ने किया कि बिरहा बिरहा आखी है बिरहा तू सुल्तान फरीदा जहतन बिरहना उपजय सोतन जान मसान सो उधी गल कर देने नाल केंदेने कि हुब वतन दी गालब हुई एक पल सौन ना देंदे एह उन वतन रंकारदा देश है बेगाम पुरा शेहर को ना हूँ की उस वतन दी जडी वेरागी और विच्शोडए दी पीड़ है उन मैंनों मरी रू नू बैंड देंदी मैंनों सवन नी द Tamil कैर पहेता दुना राजन लटे रहें नू गैंदेने और दुनियादारी चड़ा बुरता रहें उन्हों कहाना है कि कैर पवे जो तुम हक दा रामरें दी हूँ हक रंकार दा फिर चंतन है कि जड़ी दुनिया जा दुनियावी चीजां दा प्यार उस हक जा रब्द रस्ते दा एक रुकावट बन के ख्लो जान दा राजन बन जान दा राजन लुकेरे नु कहाना दा आशका कबीयां दी प्रेट दुनिया दी खिच ये आशका नो रोक नी सक्दी रबदे प्यारेयां नो रबदे रस्टे तो रोक नी सक्दी ये आशका मूल कबूली ना बाहू करकर जारियां रूंदी हूँ कि ए माया जड़ी है ए अपने आप दे विच पर रूंदी फिरे पर आशक रबदा रब तो दूर नहीं होए गए जवें कबीर साब ने फरमाया कि नाकों काटी कानों काटी काट कूट के डारी कह कबीर पगतन की बैरन तीन लोग की प्यारी के माया तना लोकां दी प्यारी हो सकती है रब दे बंदे आदी रब दे आशकां दी जड़ी है ओ उस दे उत्ते होदा जोड नहीं चलता है जी ओ रब दे ना लिए अपनी प्रीतना बहुत बहुत आन्वाद विर्स साड़े प्रोग्रम दा समा जी की फटे